मैं जानना चाहती हूं, क्या मैं धर्म से जीती गई थी? कोई भी पार्लियामेंट होगा, कोई भी सभा होगी, उसका वाक्य लगा देंगे, वो पक्का वाक्य है। भारत की पार्लियामेंट में वो वाक्य लगा हुआ है। मधुसूदन तुम भी मेरे नहीं हो, जाओ यहां से। अब द्रौपदी के बारे में बहुत बातें चर्चा में चलती है। मैं एक प्रसंग का उल्लेख करता हूं। द्रौपदी भरी सभा में आई है, सब बैठे हैं, भीष्म पितामह बैठे हैं, कृपाचार्य है, द्रोणाचार्य है, धृतराष्ट्र भी है, पांचों पांडव बैठे हैं। पूरी भरी सभा में वो द्रौपदी प्रश्न सबसे करती है, कॉमन क्वेश्चन करती है। द्रौपदी पूछती है, मैं जानना चाहती हूं, क्या मैं धर्म से जीती गई थी? क्या युधिष्ठिर को यहां पर जो जुआ खेलने के लिए बुलाया गया था, क्या वे इच्छुक थे? उन्होंने बार बार मना किया था, मैं जुआ खेलना नहीं चाहता, फिर भी आपने आग्रह करके बार बार बुलाया, उनको हराया। तो मैं जानना चाहती हूं, क्या मैं धर्म से जीती गई थी? क्या मेरे को जीता है वो न्याय संगत है? द्रौपदी के इस प्रश्न का कोई उत्तर नहीं दे सका। भीष्म पिता ने उत्तर देने की कोशिश की, लेकिन द्रौपदी के प्रश्न का उत्तर नहीं था। भीष्म कहते धर्मस्य परमाम गति, धर्म की गति बड़ी सूक्ष्म है, परम है, इसको बता पाना मुश्किल है द्रौपदी। बाद में भीष्म बोलते हैं, कुर्वः सर्वे लोभ मोह परायणाः, ये कौरव सारे के सारे लोभ में पड़ गए हैं। ये द्रौपदी का प्रश्न का उत्तर नहीं है। द्रौपदी नाराज हो जाती है। द्रौपदी ऐसा वाक्य बोलती है जो सारे दुनिया के, सारे विश्व के, सारे सभाओं के लिए परमानेंट है, स्थायी है। दुनिया का कोई भी पार्लियामेंट होगा, कोई भी सभा होगी, उसका वाक्य लगा देंगे, वो पक्का वाक्य है। भारत की पार्लियामेंट में वो वाक्य लगा हुआ है। द्रौपदी हिम्मत के साथ उस सभा में, उस परिस्थिति में वो खड़ी है। क्या बोलती है? नसा सभा यत्र न संति वृद्धाः, वो सभा सभा नहीं होती जहां कोई बड़ा बूढ़ा बुजुर्ग ना बैठे। न ते वृद्धा ये न वदंती धर्मम, वो वृद्ध वृद्ध नहीं होता जो धर्म की बात नहीं कहता। ना सौ धर्मो यत्र न सत्यमस्ति, वो धर्म धर्म नहीं होता जिसमें सत्य नहीं होता। न तत्सत्यम, वो सत्य सत्य नहीं होता। या छलेनानुविद्धम, जिसमें छल होता है। क्या बोलती है द्रौपदी? बिना वृद्ध के सभा नहीं, और वो वृद्ध वृद्ध नहीं जो धर्म के ऊपर न चले, वो धर्म धर्म नहीं जिसमें सत्य न हो, वो सत्य सत्य नहीं होता है, इसमें छल होता है। आज जो हुआ है ये सभा में, ये छल हुआ है, ये अधर्म हुआ है।
ये सभा सभा नहीं है, मैं सभा को सभा नहीं मानती। वो डिक्लेयर कर देती है उस सभा के अंदर, ये सभा अधर्म की सभा है। लेकिन द्रौपदी का काम यहां पूरा नहीं हुआ। द्रौपदी बदला चाहती है, अधर्मियों को पाठ पढ़ाना चाहती है। आदरणीय बहनों, इस द्रौपदी के चरित्र को याद रखिए। उसने अपने पतियों से कहा, पति तैयार ही नहीं हुए। क्यों सब युधिष्ठिर की बात मानते थे? आप महाभारत में एक संवाद देखिए, युधिष्ठिर का और द्रौपदी का है। द्रौपदी कहती है इसको क्रोध नहीं आता, वो क्या क्षत्रिय है? युधिष्ठिर समझाते नहीं, क्रोध नहीं, क्षमा क्षत्रिय का भूषण है। वो लंबा संवाद है, आप पढ़िए कभी। द्रौपदी निराश हो गई। उसने कृष्ण को बुलाया। जंगल में वार्ता हुई। जंगल में पांचों पांडव भी हैं, कृष्ण भी बैठे हैं, द्रौपदी भी बैठी है। सारी वार्ता में ये ध्यान में आया, ये पांचों पांडव लड़ने को तैयार नहीं। तो नाराज और दुखी मन से निराश होकर द्रौपदी एक श्लोक बोलती है, ये पति मेरे पति अब नहीं रहे, मेरे पांच बेटे भी मेरे नहीं हैं, मेरा अब कोई बंधु भी नहीं बचा, कोई भाई भी अब नहीं है, पिता भी अब नहीं मानती मैं, और हे कृष्ण तुम भी मेरे नहीं हो, जाओ। नैव मे पतय सन्ति न पुत्रा न च बांधवाः न भ्रातरो न च पिता नैव त्वं मधुसूदन। हिम्मत देखिए, मधुसूदन तुम भी मेरे नहीं हो, जाओ यहां से अब। वो जानती थी अगर कृष्ण तैयार हो जाएंगे तो काम बनेगा, ये तैयार नहीं होंगे तो काम नहीं बनेगा। और उसने ऐसी घोषणा कर दी, कृष्ण भी हिल गए, कृष्ण को भी हिला के रख दिया। अंत में कृष्ण कहते हैं, अच्छा तू चिंता मत कर। जब द्रौपदी ने ऐसा कठोर बोल दिया तो कृष्ण ने कहा, अच्छा तू चिंता मत कर, तू एक दिन महारानी बनेगी, जा। अब जो कृष्ण ने कहा ये भी बड़ा महत्वपूर्ण है। देखिए ये, ये, ये महिला है और ये तैयारी कर रही है पूरी, अकेली लड़ रही है। ये पांचों पांडव तैयार नहीं है तो कृष्ण को तैयार कर ही लिया इसने। और कृष्ण कहते हैं, सत्यम ते प्रतिजानामि, तू सत्य इस बात को जान ले, राज्ञाम राज्ञी भवेत, तू एक दिन महारानी बन जाएगी। पते तद्यौज आकाश गिर जाए, हिमवान क्षीरियेत, ये हिमालय टुकड़ा टुकड़ा हो जाए, पृथ्वी शकली भवेत, ये धरती उलट पुलट हो जाए, शुष्येत तोयन निधि ही, सारा समुद्र सूख जाए। कृष्णे हे द्रौपदी, न मे मोघम बचे भवेत, मेरा वचन अब झूठा नहीं होगा, जा तू।
अब देखिए, एक छोटा काम नहीं था, ये बड़ा, लेकिन द्रौपदी ने कुल मिलाकर के कृष्ण को तैयार कर लिया और आगे का काम हम जानते हैं क्या हुआ। एक एक करके उस सभा में बैठे थे, जो जो इस अधर्म के साथ थे सबको अंत में मोक्ष दिलवा दिया इसने, सबको ठिकाने लगवा दिया। और इसलिए वो सर्वकाल के लिए एक आदर्श महिला है। अत्याचार के खिलाफ, अधर्म के खिलाफ, असत्य के खिलाफ कैसे लड़ा जाता है, वो समझदारी, वो बुद्धिमत्ता, वो कुशलता, वो नीतिमत्ता, जो कुछ सीखना है सब कुछ इस द्रौपदी में मिल जाएगा। इसलिए वो द्रौपदी की महानता को हम समझें।